हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPSSSC Junior Assistant के लिए आपको लगातार स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा रहे हैं। इसी संबंध में मॉर्निंग में मैंने एक मास्टर वीडियो डाला था जो पूरी ज्ञान मुद्रा की पब्लिशिंग हाउस की बुक है। सारे हमने क्वेश्चन कंप्यूटर के एक ही वीडियो में देखे थे 225। इसके बाद अब मैं उत्तर प्रदेश स्पेशल का वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। पूरी किताब के इसमें हम 300 प्रश्न देखेंगे, 15 प्रैक्टिस सेट के। हमने सब पढ़ लिए हैं, लेकिन एक बार फटाफट हम देख लेंगे ताकि रिवीजन हमारा काफी अच्छे से हो जाए। जहां पर कुछ एक्स्ट्रा होगा मैं बताता हुआ चलूंगा। तो चैनल पर अगर नए हैं, अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग सपोर्ट करेंगे तो काफी तेजी से आगे बढ़ेंगे हम लोग। चलिए देखते हैं फिर। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है। बात करें उत्तर भारत का या उत्तर प्रदेश का एकमात्र जो क्लासिकल डांस है वो कथक ही है। कथक की अगर बात करें तो मेन जो है इसके तीन घराने बहुत फेमस है, लखनऊ घराना, बनारस घराना और जयपुर घराना। ठीक है, अलग अलग राजाओं के टाइम में ये काफी ज्यादा फेमस हुए। जैसे लखनऊ वाला घराना वाजिद अली शाह के टाइम में थोड़ा सा काफी फेमस हुआ। तो इस तरीके से पूरा ये चलता है। बात करते हैं, पहले कथक को माना जाता था कि एक टेम्पल डांस है, मंदिरों में किया जाने वाला डांस है। बाद में मुस्लिम रूलर्स जब भारत में आए उसके बाद इसको एक डांस फॉर्म के रूप में ज्यादा ख्याति मिली। ठीक है, तो याद रखिएगा लखनऊ में स्थित है। अगर बात करें, देखिए कुछ आपसे पूछ लेता है नोटेड आर्टिस्ट, क्योंकि उत्तर प्रदेश का है कि इसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट हैं। तो देखिए चार महाराज हैं, उन्हें तो जरूर आप याद करिएगा। बिरजू महाराज, अच्छन महाराज, बिंदा दीन महाराज और शंभू महाराज। ये चार महाराज जरूर याद कीजिएगा। इसके अलावा एक है सितारा देवी जी और दमयंती जोशी। ये पांच या छह नाम मैंने आपको बताया, इनको याद कर लीजिए। चार महाराज हैं, बिरजू महाराज, बिंदा दीन महाराज, अच्छन महाराज और शंभू महाराज। इसके अलावा दमयंती जोशी जी और सितारा देवी जी। ये आपके सारे कथक से रिलेटेड डांसर्स हैं। आगे चलते हैं, प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो आपको पता है जो हमारे यहाँ ज्यादातर वर्षा होती है वो दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है, जो केरल की खाड़ी से उठता हुआ पूर्व से पश्चिम की तरफ मूव करता है। तो पूर्व में जो हमारा जिला होगा ज्यादातर बारिश वहीं पर आपको मिलेगी। तो गोरखपुर में सबसे ज्यादा बारिश होती है उत्तर प्रदेश में। सबसे कम आपसे पूछे तो कहां पर होती है? सबसे कम आपकी मथुरा में होती है। इसके अलावा बात करें गोरखपुर का पूछ लेता है कौन सी नदी के किनारे स्थित है? गोरखपुर आपका राप्ती नदी के किनारे स्थित है। बात करें वाराणसी की, वाराणसी में भी आपके आईआईटी बीएचयू है जो सबसे पुरानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी मानी जाती है। 1916 में इसकी स्थापना की गई थी। बनारस के ये भी चार प्रोडक्ट्स को जीआई टैग दिया गया है। एक तो बनारसी लंगड़ा आम था, आदम चीनी चावल था, रामनगरवा भांटा था और इसके अलावा बनारसी पान था। इन चारों को अभी जीआई टैग दिया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको बता चुका हूँ बांदा में क्या फेमस है, कलिंजर का किला जो है वो बांदा में ही पड़ता है, कलिंजर दुर्ग, तो ये भी मैचिंग में आता रहता है। मुरादाबाद को किस नाम से जाना जाता है? मुरादाबाद को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ के जो धातु शिल्प के उत्पाद हैं उसको जीआई टैग मिला हुआ है। ठीक है, तो यही फैक्ट्स लगातार बनते रहते हैं। कौन सी नदी के किनारे है मुरादाबाद? तो ये रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, जो कि गंगा की एक सहायक नदी है। रामगंगा नदी कौन से नेशनल पार्क से होकर बहती है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से होकर रामगंगा नदी बहती है, उसी के किनारे मुरादाबाद स्थित। आगे apparel park, biotechnology park, agro processing park और लेदर टेक्नोलॉजी पार्क। सबसे पहले लेदर की जो अब सारी इंडस्ट्रीज हैं कानपुर से हटाकर उन्नाव शिफ्ट की जा रही है, क्योंकि गंगा में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, इसलिए सारी टेनरीज को हटाकर कानपुर वगैरह से उन्नाव शिफ्ट किया गया। तो लेदर टेक्नोलॉजी पार्क उन्नाव में है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क आपका लखनऊ में स्थित है। अपैरल पार्क आपका कानपुर में है और एग्रो प्रोसेसिंग पार्क सहारनपुर में है। इसके अलावा सहारनपुर एक चीज़ के लिए और बहुत फेमस है, पेपर मिल्स वगैरह वहाँ पर काफ़ी हैं और यहाँ पर माँ शाकंभरी देवी मेले का आयोजन भी किया जाता है। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। कानपुर में बहुत फेमस कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय। इसके अलावा भारत का उत्तर प्रदेश में दो आईआईटी हैं, एक आईआईटी बीएचयू और दूसरा आईआईटी कानपुर। यहाँ पर दलहन शोध संस्थान भी स्थित है। इसके अलावा Indian Institute of Sugar Research यानी शुगर केन रिसर्च, मान माफ कीजिएगा, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, ठीक है, दो हैं, एक उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान काउंसिल है वो शाहजहांपुर में है, और भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान Indian Institute of Sugar Cane Research वो लखनऊ में स्थित है, और बायोटेक्नोलॉजी पार्क वहां पर है ही। आगे चलते हैं, तो इसका क्या होगा आपका, पहले का तीसरा और डी का पहला, पहले का तीसरा डी का पहला और बायोटेक्नोलॉजी पार्क लखनऊ बी का चौथा, तो ऑप्शन ए आपका ठीक होगा। बुंदेलखंड क्षेत्र में कुल कितने सौर पार्कों को मंजूरी दी गई है? तो हाल ही में आठ सोलर पार्कों को यहाँ पर मंजूरी दी गई है, ठीक है, आठ। आगे चलते हैं, चुनार किस उद्योग के लिए फेमस है? तो डल्ला और चुनार, या सॉरी डल्ला और चुर्क, ये दो फैक्ट्रियां जो आपकी हैं ये बहुत ज्यादा सीमेंट उद्योग के लिए फेमस हैं, और चुनार आपका जो जिला है ये आपके सीमेंट उद्योग के लिए बहुत ज्यादा जाना जाता है। अगला, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? तो उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है। यहाँ जो अगर आप देखेंगे टोटल भारत का लगभग 18.63% जो ग्रामीण पॉपुलेशन है वो उत्तर प्रदेश में निवास करती है पूरे देश की, तो देश में नंबर वन हमारा रैंक है। आगे, पंचायती राज की अनुशंसा किसने की थी? तो चार इससे कमेटी संबंधित है, मैंने चारों के नाम आपको बताए थे। तो सबसे पहली आई थी बलवंत राय मेहता कमेटी उन्नीस सौ सत्तावन में, फिर इसके बाद आई थी अशोक मेहता कमेटी, अशोक मेहता कमेटी आपकी 1977 1977 में आती है। फिर आती है आपकी राव कमेटी, जी वी के राव की अध्यक्षता में उन्नीस सौ पिचासी में बनती है। फिर आती है आपकी एल एम सिंघवी कमेटी उन्नीस सौ छियासी में। तो सतहत्तर, सत, सॉरी सत्तावन, सतहत्तर, पिचासी, छियासी, ये चार कमेटीज पंचायती राज से संबंधित है। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आता रहता है एग्जाम में। फिर ऊपर क्रिप्स मिशन दिया हुआ है, क्रिप्स मिशन के मेंबर पूछता रहता है कि क्रिप्स मिशन में कौन कौन से मेंबर थे, ये वाला जो आपका है।
ठीक है, क्रिप्स मिशन में तीन मेंबर थे आपके, Lord Pethick Lawrence, A V Alexander और चेयरपर्सन कौन थे? स्टैफोर्ड क्रिप्स। जब क्रिप्स मिशन फेल हो जाता है उसके बाद ही भारत में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया जाता है 8 अगस्त 1942 को, कहीं कहीं 9 अगस्त भी मिलेगा। ग्वालियर टैंक मैदान है मुंबई का, वहां से शुरू किया जाता है। इसी के दौरान महात्मा गांधी करो या मरो का नारा देते हैं, डू और डाई। आगे चलते हैं, 1935 भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बात कर लेता हूं हल्की सी। 1935 के तहत क्या किया गया था, जो इससे पहले अधिनियम आया था 1919 का, जिसको मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जाना जाता है, उसके तहत प्रांतों में द्वैध शासन की बात की गई थी। इस अधिनियम के तहत 1935 के तहत प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था को खत्म कर कर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी या प्रांतीय स्वायत्तता का कॉन्सेप्ट लाया गया और केंद्र में द्वैध शासन व्यवस्था लागू की गई। प्रांतों से हटाई गई, केंद्र में लागू की गई, याद रखिएगा 1935 से। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश में एंटी भू माफिया टास्क फोर्स का गठन कब किया गया है? 8 मई 2017 को। 1 मई 2016 को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना प्रारंभ की गई। उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रधानमंत्री द्वारा यह योजना प्रारंभ की गई थी? उत्तर प्रदेश का सबसे जो पूर्वी जिला है वो है बलिया, वहीं से यह स्टार्ट की गई थी। सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश का? शामली। सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? सहारनपुर। और सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? सोनभद्र। इसके अलावा और क्या पूछ लेता है उत्तर प्रदेश से? सबसे बड़ा एरिया वाइज जिला कौन सा है? लखीमपुर खीरी। सबसे छोटा जिला एरिया वाइज कौन सा है? हापुड़। इसको भी याद रखिएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है देश में? चौथा स्थान है। सबसे पहला राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उसके बाद उत्तर प्रदेश। ठीक है, आगे आते आते और फैक्ट्स मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की आगामी प्रमुख निवेश परियोजना नहीं है? तो जो आपका डिफेंस पार्क है शाहजहांपुर में, ये कोई उनकी आगामी परियोजना नहीं है। आगे, निम्न में से कौन काकोरी कांड या काकोरी ट्रेन एक्शन मुकदमे में सरकारी वकील था? तो पंडित जगत नारायण मुल्ला जी। तो 1925 में ये टाकोर, काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी। इसमें राजेंद्र लाहिड़ी, अशफाकुल्ला खान और सबसे इंपॉर्टेंट राम प्रसाद बिस्मिल जी को पकड़ा गया था। इसके बाद राम प्रसाद बिस्मिल जी को फांसी दे दी गई थी। कहां पर? गोरखपुर की जेल में इनको फांसी दी गई है, याद रखिएगा। शाहजहांपुर में इनका जन्म हुआ था, इसलिए शाहजहांपुर को शहीदों की नगरी भी कहा जाता है। इसके अलावा अगर बात करें, एक और पूछ लेता है कि तात्या टोपे, जिनका असली नाम रामचंद्र पांडुरंग था, उनको कहां पर फांसी दी गई थी? उनको मध्य प्रदेश के शिवपुरी में फांसी दी गई थी। ठीक है, तो पंडित जगत नारायण मुल्ला जी इसमें वकील थे। आदर्श कारागार में निरुद्ध बंदियों को कितने वर्ष में कितने सॉरी वर्ष में कितने दिन घर पर रहने के लिए छूट दी जाती है? तो इनको पंद्रह दिन के लिए छूट दी जाती है। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहां पर उपलब्ध है? उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला यहां पर यूरेनियम के ट्रेसेस मिलते हैं, वो है ललितपुर। ललितपुर का एक क्षेत्र है सोनराई क्षेत्र, वो किस चीज के लिए फेमस है? तांबे के लिए फेमस है।
तो पहला तो आपका ललितपुर आंसर हो गया। इसके अलावा अगर बात करें ललितपुर और किस वजह से फेमस है, ललितपुर में उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जो वन्यजीव अभ्यारण्य है महावीर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य, सबसे छोटा यूपी का वन्यजीव अभ्यारण्य है, ललितपुर जिले में ही पड़ता है। बेतवा नदी के ऊपर ललितपुर के निकट दो डैम बने हुए हैं जो लगातार पूछता रहता है। बेतवा नदी सबसे पहली बात यमुना नदी की सहायक नदी है, उस पर दो डैम है, माटा टीला डैम और राजघाट डैम। ये दोनों को याद रखिएगा, एग्जाम में मैचिंग में आते हैं। तो माटा टीला और राजघाट बेतवा नदी के ऊपर बनाए गए। इसके अलावा ऑप्शन डी आपको दिख रहा होगा हमीरपुर। तो एक बार पूछ लिया था कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला अर्जुन बांध अर्जुन बांध नहर परियोजना से लाभान्वित है, तो हमीरपुर जो जिला है वो अर्जुन बांध नहर परियोजना से लाभान्वित है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय किस नाम से जाना जाता है? तो राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन जी के नाम से, ओपन यूनिवर्सिटी है। निम्नलिखित में से किसे नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है? तो वर्तमान में जिसे हम इत्र नगरी बोलते हैं कन्नौज, ये नगर महोदय श्री के नाम से प्राचीन काल में जाना जाता था। हर्षवर्धन जो राजा हुए हैं पुष्यभूति वंश के, उनकी राजधानी था। आगे चलते हैं। और हाँ, एक वजह से कन्नौज अभी करंट अफेयर्स में चर्चा में है। ई ऑफिस अपनाने वाला, ठीक है, या इलेक्ट्रॉनिक ऑफिस अपनाने वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला है कन्नौज, इसको याद रखिएगा। आगे, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रैवल मार्ट का आयोजन कहां पर किया गया था? तो पहला ट्रैवल मार्ट उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आयोजित किया गया था। आगे, उत्तर प्रदेश में आलू अनुसंधान केंद्र किस जिले में स्थित है? तो आलू अनुसंधान केंद्र यूपी में लखनऊ में स्थित है, सॉरी माफ कीजिए, मेरठ में स्थित है। मेरठ में आलू अनुसंधान केंद्र मेरठ में है। इसके अलावा मेरठ में और क्या बन रहा है? मेरठ में उत्तर प्रदेश की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है। मेरठ में कौन सा बहुत फेमस मेला लगता है? नौचंदी मेला मेरठ में लगता है। मेरठ किसके लिए फेमस है? स्पोर्ट्स गुड के लिए और कैंचियों के लिए मेरठ बहुत ज्यादा फेमस है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा ज्वेलरी मार्केट वैल्यू के हिसाब से मेरठ का ही ज्वेलरी मार्केट है। आगे, वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 किस शहर में आयोजित की गई थी? तो ये आपका वाराणसी में आयोजित की गई थी। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहां पर स्थित है? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय पशु चिकित्सा ये मथुरा में स्थित है। इसके अलावा Indian veterinary research institute IVRI वो बरेली के इज्जत नगर में स्थित है, वो भी पशु चिकित्सा संस्थान है, या भारतीय पशु चिकित्सा संस्थान बरेली के इज्जत नगर में स्थित है, जो ऑप्शन सी आपको दिख रहा होगा। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम कब आरंभ किया गया? उन्नीस सौ पचानवे में। ये तो रिपीटेड प्रश्न आता ही रहता है। आगे चलते हैं। सेंट्रल विस्टा में बिछाने के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले से कालीनों की आपूर्ति की गई है? उत्तर प्रदेश की कारपेट सिटी भदोही। उत्तर प्रदेश में राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब बनी? उन्नीस सौ पचानवे में, जिस साल आपका mid day meal scheme launch हुआ है उसी साल ये बनी है। प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है देवा शरीफ बाराबंकी में, ऑप्शन सी।
अगला, आपसे एक तरफ लोकगीत दिए हैं और एक तरफ पूछा है किस किस समय गाए जाते हैं। कजरी तो आपका मौसमी गीत है, तो बी का तो चौथा हो गया, ठीक है, एक ही मिलाएंगे उससे मिल जाएगा वैसे तो, ऑप्शन बी, बी का चौथा यही वाला है। अगर बात करें चैती क्या है आपका, विवाह और मौसमी गीत है। बात करें रसिया, तो रसिया आपका ब्रज का लोकगीत है। सोहर आपका संस्कार गीत है, I think बच्चे के जन्म होने पर यह गाया जाता है, ठीक है, तो यही आपके हैं। माफ कीजिए, इसमें शायद एक विवाह और मौसमी गीत वाला मुझसे मिसमैच हुआ है, मैं दोबारा से इसको मिलाता हूँ, ठीक है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। सबसे पहला है आपका चैती, तो चैती आपका ठीक है चैत के महीने में मौसमी गीत, ठीक है। कजरी ये भी मौसमी गीत है और लेकिन ये विवाह में भी गाया जाता है। रसिया आपका ब्रज का लोकगीत है, ठीक है, रा-, जो रामलीला वगैरह में या रासलीला जो हमारा डांस है उसके, उसके लिए फेमस है। सोहर आपका संस्कार गीत है, अब ठीक है, ठीक है, तो इसमें पहले का चौथा हो गया, बी का तीसरा हो गया, तो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा, इसके लिए माफी चाहूंगा प्लीज। आगे चलते हैं। ग्रेनाइट की पट्टियां तथा स्लेट बनाए जाते हैं, तो कहां पर बनाए जाते हैं? आपके चुनार में, ठीक है। यहाँ देखिए चुनार से ही सबसे ज्यादा आपका लाइमस्टोन वगैरह निकलता है और यही जो डल्ला और चुर्क की फैक्ट्रियां हैं वहां पर रॉ मटेरियल के रूप में जाता है, तो ये वाला एरिया काफी ज्यादा समृद्ध माना जाता है, हम कह सकते हैं उत्तर प्रदेश में खनिज के क्षेत्र में। ललितपुर में आपको बता चुका हूं किसके लिए फेमस है, ललितपुर आपका तांबे वगैरह के लिए फेमस है और यूरेनियम के ट्रेसेस भी हमें यहाँ से मिलते हैं। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र की सिफारिश की गई थी किसने? आपके बलवंत राय मेहता समिति ने उन्नीस सौ सत्तावन में। आगे चलते हैं, देखिए सबका साल भी मैंने आपको बता दिया, उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता, उन्नीस सौ सतहत्तर में अशोक मेहता, जीवी के राव समिति आपका उन्नीस सौ पिचासी में, एल एम सिंघवी कमेटी उन्नीस सौ छियासी में। तो हो सकता है अगर आपसे ऑर्डर में लगाने के लिए आ जाए तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। संयुक्त प्रांत का नाम उत्तर प्रदेश में बदलने के बाद इसके प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो सर होरमास जी फिरोज शाह मोदी जी प्रथम इसके राज्यपाल थे। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को बदला गया था, उसी दिन हम क्या मनाते हैं अब? उत्तर प्रदेश दिवस। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अंतरिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में किस जनपद की जनसंख्या न्यूनतम है? तो महोबा की जनसंख्या आपकी मिनिमम है। अगर बात करें सबसे ज्यादा किसकी है तो प्रयागराज की है। महोबा किसके लिए फेमस है? महोबा पान वगैरह के उत्पादन के लिए काफी फेमस है। उन्नीस सौ चौबीस में संयुक्त प्रांत वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस शहर में संपूर्ण भारत से क्रांतिकारियों की बैठक बुलाई गई थी? तो कानपुर में, ठीक है। सचिन सान्याल वगैरह इसमें भगवती चरण वोहरा जी मौजूद थे और इसी में आपका हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। यही संस्था जिम्मेदार थी काकोरी ट्रेन डकैती के लिए। उत्तर प्रदेश में तहसील दिवस कब से कब तक आयोजित किया जाता है? तहसील दिवस आपका कब से आयोजित मनाना शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश में? तो ये सोलह मई दो हज़ार बारह से मनाया जाता है। बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसून प्रदेश, मानसून को प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको प्रदेश में पूर्वा के नाम से जाना जाता है। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें अगर आप देखेंगे तो जो बायोटेक्नोलॉजी पार्क लखनऊ ठीक है, लेदर टेक्नोलॉजी पार्क उन्नाव भी ठीक है। देखिए प्लास्टिक सिटी आपका कानपुर में नहीं है, प्लास्टिक सिटी में औरैया में है, डिबियापुर एक जगह है, ठीक है, डिबियापुर, वहां पर यह स्थित है। देखा जाए तो वैसे देखिए जो ट्रॉनिका सिटी है ये भी स्पेशली गाजियाबाद में है वैसे तो, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है नोएडा इन्होंने शायद पुराने के हिसाब से ले लिया है, नोएडा बाद में बना था, तो प्लास्टिक सिटी आपका कानपुर में तो नहीं है, ये औरैया डिबियापुर में स्थित है, तो ये वाला ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है, क्योंकि पहले गौतम बुद्ध नगर गाजियाबाद का ही हिस्सा था, बाद में गौतम बुद्ध नगर को हटाकर सॉरी गाजियाबाद से काटकर गौतम बुद्ध नगर बनाया गया है। फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? तो फिरोजाबाद की चूड़ियां वगैरह के लिए प्रसिद्ध है, इसको सुहाग नगरी भी बोला जाता है। तालों के लिए कौन सा फेमस है? अलीगढ़। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय इलाहाबाद, बिल्कुल ठीक है, अठारह सौ सत्तासी में। नौचंडी मेला आपका मेरठ में लगता है, ठीक है। भारत कला भवन वाराणसी और चौरसिया नृत्य गोरखपुर, तो चौरसिया नृत्य आपका ये गोरखपुर से संबंधित नहीं है। भारत कला भवन वाराणसी ये ठीक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया के 40 सबसे खुशहाल शहरों में कानपुर किस स्थान पर है? तो कानपुर इसमें ग्यारहवें स्थान पर है। आगे, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जनपद में अवस्थित है? तो उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में यह अवस्थित। निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है? तो धान, मक्का, गेहूं, ऑप्शन ए जो है ये सबसे उपयुक्त समझा जाता है। अगला, ट्राइसम एक कार्यक्रम है किसका? तो रूरल डेवलपमेंट का या ग्रामीण विकास का। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? विंध्याचल मिर्जापुर, देवा शरीफ बाराबंकी ठीक है, हस्तिनापुर मेरठ ठीक है, श्रृंगवेरपुर देखिए ये आपका अवध ये गलत मिला हुआ है, तो ये प्रयागराज से आपका लगभग 45 किलोमीटर दूर है, तो ये आपका इसमें सही मिला हुआ नहीं है। बाकी कामदगिरी पर्वत कहाँ पर है आपका? कामदगिरी पर्वत आपका चित्रकूट में पड़ता है, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट उत्तर प्रदेश का टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ कौन सा है? ये भी रिपीटेड आपका प्रश्न है, कौशाम्बी। कुशीनगर क्यों फेमस है? यहाँ पर भगवान बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी, यानी उनकी मृत्यु हो गई थी। कौन से महाजनपद की राजधानी था? मल्ल महाजनपद की राजधानी था। बात करें कौन सा स्तूप है यहाँ पर? रामभर स्तूप यहाँ पर मौजूद है। अगर बात करें कौशाम्बी में, कौशाम्बी में भी एक इंपॉर्टेंट मठ है, क्या नाम है? घोषित राम मठ, ठीक है, घोषित राम मठ। सारनाथ क्यों फेमस है? भगवान बुद्ध ने अपना ज्ञान प्राप्ति के बाद सबसे पहला उपदेश सारनाथ में ही दिया था पांच अपने शिष्यों को। सारनाथ में ही कौन सा बहुत फेमस स्तूप है? धमेक स्तूप, ठीक है, धमेक स्तूप यहीं पर मौजूद है। आगे चलते हैं।
पायरोफिलाइट का उपयोग किया जाता है ताप सहने में, सेरामिक उद्योग में और कीटनाशक के रूप में, सभी रूप में इसका उपयोग किया जाता है। उत्तर प्रदेश का पूर्व से पश्चिम विस्तार कितना है? तो लगभग आपका साढ़े छह सौ किलोमीटर। अगर बात करें उत्तर से दक्षिण का, तो उत्तर से दक्षिण का विस्तार है 240 किलोमीटर के आसपास। ठीक है, आगे चलते हैं तो साढ़े छह सौ किलोमीटर। नॉकनी संलक्षण उत्पन्न होता है किसके द्वारा? तो ये आपका फ्लोराइड के प्रदूषण के द्वारा। ठीक है, फ्लोराइड के कारण ये होता है। संत कवि मलूकदास थे, तो मलूकदास कहाँ के थे? कड़ा कौशाम्बी के। उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में। रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण क्या है? तो इसकी शक्ति स्रोत से निकटता, जो पावर सोर्स है वहां पर मौजूद है। आगे, उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण और कल्याण विधेयक 2021 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इस विधेयक का उद्देश्य 2026 के जन्म दर को 2.1 प्रति हजार जनसंख्या तक कम करना है। ठीक है, वर्तमान में राज्य में जो फर्टिलिटी रेट है, प्रजनन दर है 2.7 प्रति हजार है, तो दोनों आपके इसमें सही है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? मैंने बता दिया मथुरा में। सबसे ज्यादा कहां पर होती है? गोरखपुर में। काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी दी गई थी? गोरखपुर में। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर के विकास के लिए निवेश शिखर सम्मेलन 2023 में पैंसठ हजार करोड़ रुपए के समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो झांसी। निम्नलिखित में से किस वर्ष उत्तर प्रदेश का प्रायः संपूर्ण क्षेत्र बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया था? तो सन 1833 में। आगे, कौशाम्बी स्थित प्रभासगिरी स्थल का संबंध किससे है? तो ये आपका जैन धर्म से संबंधित है। सेलखड़ी, इसको टैल्क बोलते हैं इंग्लिश में, का प्रमुख खनन केंद्र कौन सा है? सेलखड़ी का। तो सेलखड़ी का जो प्रमुख खनन केंद्र है वो हमीरपुर और झांसी। आगे, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो तीन राज्यों का ये संयुक्त उपक्रम है। पहला उत्तर प्रदेश, दूसरा मध्य प्रदेश और तीसरा राजस्थान। हरियाणा इसका हिस्सा नहीं है। उत्तर प्रदेश की विशिष्ट नृत्य शैली कौन सी है आपकी? कथक। मैंने आपको डांसर सब बता दिए। भरतनाट्यम सबसे पुराना डांस माना जाता है, ये तमिलनाडु से संबंधित है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ओडिसी उड़ीसा से संबंधित है। 2025 में महाकुंभ के भव्य आयोजन के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो लगभग 2500 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में होली के त्योहार पर लठमार होली कहां पर मनाई जाती है? तो बरसाना में।
जनवरी 2020 में उत्तर प्रदेश के कितने और स्थलों को रामसार साइट घोषित किया गया है? तो रामसार साइट छह और स्थलों को घोषित किया गया। वर्तमान की बात करें तो टोटल रामसार साइट भारत में पिछहत्तर है। सबसे ज्यादा किसमें है? तमिलनाडु में चौदह, सेकंड रैंक है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में दस रामसार आपकी साइट है। रामसार कन्वेंशन की बात करें तो उन्नीस सौ इकहत्तर में रामसार कन्वेंशन ईरान के एक शहर रामसार में साइन की गई थी, जो कि कैस्पियन सागर के किनारे पर स्थित है। सबसे ज्यादा रामसार स्थलों की बात करें तो यूनाइटेड किंगडम में मौजूद है। भारत ने कब साइन किया इसको? उन्नीस सौ बयासी में भारत इसका सिग्नेटरी है। और किससे संबंधित है ये? आर्द्र भूमियों के संरक्षण से संबंधित है। आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को मनाया जाता है। राज्य में एस्बेस्टस पाए जाते हैं, तो राज्य में एस्बेस्टस आपको कहां पर देखने के लिए मिलेगा? ये इंपॉर्टेंट है, मिर्जापुर में। ठीक है, मिर्जापुर सोनभद्र ये वाली जो बेल्ट है काफी ज्यादा रिच है मिनरल्स में। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहां पर है? फैजाबाद रोड लखनऊ में पड़ता है। आगे चलते हैं। वर्ष 2023 में बर्जर ग्रुप एशिया की सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के किस जिले में लगाने जा रही है? उत्तर प्रदेश के हरदोई में ये लगाने जा रही है। ठीक है, और हरदोई में और लखनऊ में अभी पीएम मित्रा टेक्सटाइल पार्क्स भी बनाए जाएंगे। ठीक है, पीएम मित्रा जो कि टेक्सटाइल से संबंधित है वो पार्क भी बनाए जाएंगे। आगे हरदोई और लखनऊ दोनों में याद रखिएगा। इसके अलावा अभी जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे जी, उन्होंने भी एक मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क की आधारशिला रखी है, या पीएम मित्रा टेक्सटाइल पार्क की आधारशिला अमरावती में रखी है। तो ये हरदोई इसका आंसर है। उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार कहां पर पाए जाते हैं? तो मैंने आपको दिखाया था जो हमारा मध्य प्रदेश के साथ बॉर्डर है, सिंगरौली वाला क्षेत्र, मुख्य रूप से सोनभद्र वाला एरिया। सोनभद्र जिले की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? चार राज्यों को स्पर्श करती है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। तो सिंगरौली इसका आंसर है। सामान्य रूप से प्रदेश की जलवायु कैसी है? तो देखिए सामान्य रूप से तो सारी ही है, उष्णकटिबंधीय भी है, शीतोष्ण भी है और मानसूनी भी है। ठीक है, उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण वैसे मानी जाती है, लेकिन मानसूनी भी जलवायु हमारे यहाँ की है, तो सारा मेरे हिसाब से इसमें स्टेटमेंट ठीक होने चाहिए। आगे, अवध सल्तनत के हिंदू नायब वजीर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? राजा टिकैत राय नवाब असदुद्दौला के फाइनेंस मिनिस्टर थे, ये ठीक है। अवध के नवाबों के राज्य में सामान्यतया कतिपय हिंदू जातियों के लोगों को उच्च स्थान प्राप्त था, तो देखिए ये भी आपका ठीक है, तो दोनों इसमें सही होंगे। उत्तर प्रदेश के किस शहर में पैंतीस सौ करोड़ रुपए की लागत से सात सौ मेगावाट क्षमता का सोलर प्लांट लगाया जाएगा? तो कहां पर लगाया जाएगा? कानपुर में। वुमेन पावर लाइन वन जीरो नाइन जीरो कब से प्रारंभ हुई है? पंद्रह नवंबर से स्टार्ट हुई थी दो हज़ार बारह में। कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहां पर है? तो ये आगरा में स्थित है।
अगला कनक भवन, देखिए मैंने कहा था कामदगिरी पर्वत आ गया, चित्रकूट में स्थित है। कलिंजर का किला बांदा में है। देवा शरीफ हाजी वारिस अली शाह के मजार पर यहाँ पर मेला लगता है बाराबंकी में, और कनक भवन आपका अयोध्या में स्थित है। इसमें ऑप्शन पहले का चौथा, एक में ऑप्शन बी आपका सही होगा। उत्तर प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितना भाग वनों से घिरा हुआ? तो लगभग नौ दशमलव दो तीन प्रतिशत भाग हमारा वन से घिरा हुआ है, वन और वृक्षों से दोनों को मिलाकर, जिसमें छह दशमलव एक पांच प्रतिशत आपका वन क्षेत्र है और तीन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत आपका वृक्ष आवरण है। तो टोटल नौ दशमलव दो तीन है Indian state of forest report 2021 के अनुसार। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य इसमें कौन कौन सा है? धोबिया, राई, शायरा और उपयुक्त सभी। तो इसमें से देखिए उत्तर प्रदेश के ये सारे ही हैं। चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ किया था तो किसने किया था? तो हुमायूं के द्वारा ये स्टार्ट की गई थी जब ये काबुल गए थे बीच में, या ईरान गए थे, ठीक है। ईरान में जब आपको पता होगा बीच में इनको शेरशाह सूरी ने हरा दिया था, उसके बाद ये भारत से बाहर ईरान में चले गए थे। वहां के एक राजा थे शाह तहमस्प, उनके दरबार में ये रहते थे। तो वहीं पर दो पेंटर्स के संपर्क में ये आए थे, अब्दुल समद और मीर सैयद अली। तो जब भारत वापस आए ये, जब शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाती है कलिंजर के दुर्ग के आसपास लड़ाई करते हुए, तो दोबारा से इनको मौका मिल जाता है और ये भारत में आ जाते हैं। तो उस दौरान ये दो पेंटर्स को अपने साथ लेकर आ जाते हैं, अब्दुल समद और मीर सैयद अली को। यही भारत में मुगल चित्रकला की नींव रखते हैं। तो ऑप्शन हुमायूं आपका बिल्कुल ठीक होगा। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी, तो कब से लागू की गई है? उन्नीस सौ बयानवे में। उत्तर प्रदेश में प्रथम दुग्ध सरकारी समिति की स्थापना हुई थी, तो सबसे पहले दुग्ध सहकारी समिति की स्थापना कहां पर हुई है? इलाहाबाद प्रयागराज में। और अगर दुग्ध सहकारी संघ की बात करें तो ये कहां पर हुआ था? लखनऊ में, ठीक है, याद रखिएगा समिति आपकी इलाहाबाद में थी। और अगर बात करें दुग्ध सहकारी संघ, तो दुग्ध संघ माफ कीजिए, दुग्ध संघ जो उन्नीस सौ अड़तीस में बना था लखनऊ में, उसको याद रखिएगा। और ये जो संघ था ये देश का भी पहला ही संघ था उत्तर प्रदेश में जो बना था। आगे, भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश किस उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो देखिए फूलों का उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है, इसका तमिलनाडु सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत की कृषि योग्य भूमि का लगभग कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में है? तो लगभग कितना प्रतिशत अगर आप देखेंगे तो लगभग पंद्रह प्रतिशत के आसपास उत्तर प्रदेश में है। दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या की कितनी प्रतिशत है? तो सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियां सोनकर और कैमूर किन जिलों में स्थित हैं? तो सोनकर और कैमूर मिर्जापुर सोनभद्र जिले में स्थित है। सामान्य रूप से प्रदेश की जलवायु कैसी है? तो देखिए इसमें से सभी आपकी हैं, सारे ही तरीके की जलवायु हमारी है। आगे दो हज़ार ग्यारह बारह में दुग्ध का सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से किस राज्य में हुआ था? तो उत्तर प्रदेश में।
निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आपका जो हारमोनियम या श्री राम श्रीवास्तव, ये आपका गलत है। ब्रज में आपका रासलीला नृत्य, मिर्जापुर में बिरहा, गायकी मुबारक अली खां, ये सही है। तो श्री राम श्रीवास्तव जी इससे संबंधित नहीं है। आगे देखते हैं, आल्हा एक लोकप्रिय संगीत किस क्षेत्र का है? तो बुंदेलखंड का। स्पेसिफिकली बात करें जो इसका ओरिजिन है वो महोबा से होता है। आल्हा और उदल की एक कथा है, उससे ये संबंधित है और उसके अराउंड ये पूरा रिवॉल्व होता है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। स्पेशली आ जाए तो महोबा ही आंसर लगाइएगा। उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक क्षेत्र यानी NCZCC चैती और कजरी केंद्रों का आयोजन किस शहर में करेगा? तो इसका सही उत्तर आपका क्या होगा? वाराणसी, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश किस फसल का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो चावल का नहीं है, चावल का वेस्ट बंगाल है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है? तो ये आपका है प्रयागराज। सबसे कम किसमें है जनसंख्या? महोबा में। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहां पर है? जब मैंने कानपुर के बारे में बताया था तब मैंने आपको बता दिया था, कानपुर में स्थित है। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। इसके अलावा देखिए कानपुर में से काफी और चीजें मैचिंग में बहुत आती रहती हैं। एक तो आता है मॉडर्न बेकरीज, कि मॉडर्न बेकरीज कहां पर स्थित है? तो ये कानपुर में स्थित है। इसके अलावा भारतीय चमड़ा रंगाई एवं जूता संस्थान, ये भी आपका कानपुर में स्थित है। एक बहुत फेमस इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है एलिमको, यानी कृत्रिम अंग निर्माण लिमिटेड, ये भी आपका कानपुर में स्थित है। उत्तर प्रदेश प्रौद्योगिकी विकास निगम का हेडक्वार्टर, ये भी आपका कानपुर में ही स्थित है। और इसके अलावा doctor Ambedkar institute for technology for handicraft, जो आपके हैंडीक्राफ्ट वगैरह होते हैं उनके लिए भी ये यहाँ पर मौजूद है अंबेडकर इंस्टीट्यूट। तो इंपॉर्टेंट याद रखिए कि एक तो चमड़ा रंगाई वाला, ये तो पता ही होगा आपको क्योंकि कानपुर चमड़े के लिए फेमस है। इसके अलावा ये जो मैंने बताया था आपको कृत्रिम अंग निर्माण लिमिटेड एलिमको, ये बहुत फेमस है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो आपका तराई क्षेत्र में सबसे ज्यादा वर्षा देखने के लिए मिलेगी। सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? मथुरा। उत्तर प्रदेश में कौन सा खनिज बिल्कुल नहीं मिलता आपको? अभ्रक यहां पर बिल्कुल देखने के लिए नहीं मिलेगा। कौन सा पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य। अब इसको किस नाम से जाना जाता है? चंद्रशेखर आजाद पक्षी अभ्यारण्य के नाम से। कहां पर है? उन्नाव में। अगला, ग्रीन पार्क क्रिकेट स्टेडियम कहां पर है? ग्रीन पार्क कानपुर में स्थित है। अब तो मैच नहीं होते, पहले काफी मैच होते थे। अब लखनऊ में बना है इकाना स्टेडियम, वहां पर काफी टी ट्वेंटीज के मैच भी होने शुरू हो गए हैं। फरवरी 2023 में इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन बनाए गए हैं? जस्टिस प्रीतिंकर दिवाकर जी। उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? 1974 में। अगला, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो फुर्सतगंज।
उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने 29 जुलाई 2020 को निम्नलिखित नगरों में से किसमें राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना का अनुमोदन किया है? प्रयागराज में। उत्तर प्रदेश में निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क कहाँ स्थापित किए गए हैं? तो निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क आपको नोएडा और कानपुर में मिलेंगे। देखिए कुछ कुछ जगह इसका आंसर नोएडा और आगरा भी है। मुझे देखिए दोनों ही आंसर देखे कि हर जगह आगरा में भी है, कानपुर में भी है। तो अब इसमें बताना बड़ा मुश्किल है कि कौन सा वाला सही है। कुछ बुक्स में मुझे नोएडा और आगरा दिखा, कुछ में नोएडा और कानपुर दिखा। किसी के पास अगर कोई ऑफिशियल आंसर हो तो बताइएगा। इस बुक में तो देखिए नोएडा और कानपुर ही दिया हुआ है। एक बुक मेरे पास और है, I think वो जीएस वर्ल्ड की है, उसमें भी नोएडा और कानपुर ही दिया है। तो आपके पास अगर कोई बुक हो तो बता दीजिएगा, इसको हम करेक्ट कर लेंगे। उत्तर प्रदेश के कानपुर और लखनऊ नगर किस भारतीय जनगणना वर्ष में 10 लाखीय नगर बने थे? तो 1971 और 81 में क्रमशः ये 10 लाखीय नगर, जिनको मिलियन सिटीज बोला जाता है, ये बने हैं। निम्नलिखित जनपद जनपदों में से किसमें साक्षरता दर आपकी सबसे कम है? तो श्रावस्ती में आपकी जो लिटरेसी रेट है सबसे कम है। लोकायुक्त का कार्यकाल कितना होता है? तो उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त का कार्यकाल 8 वर्ष का है। सबसे पहले उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त कौन थे? विशंबर दयाल जी थे। और वर्तमान में कौन है? न्यायमूर्ति संजय मिश्रा जी इसमें लोकायुक्त है। आगे, और हाँ, ऊपर हमने देखा था कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट था, इलाहाबाद हाई कोर्ट के अभी वर्तमान में नए चीफ जस्टिस बनाए गए हैं प्रीतिंकर दिवाकर जी। तो एक शायद किसी एग्जाम में पूछा गया था कि इलाहाबाद जो हमारा कोर्ट है, हाई कोर्ट उत्तर प्रदेश का, उसके सबसे पहले चीफ जस्टिस कौन थे? तो याद रखिएगा न्यायमूर्ति श्री वॉल्टर मॉर्गन जी। ठीक है, वॉल्टर मॉर्गन 1866 से 1871 तक। आगे चलते हैं। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित में से किस स्थान से मुख्यतः संबंधित हैं? तो ये वाराणसी से संबंधित हैं। इनके पिताजी अश्वसेन, वो इक्ष्वाकु एक राजा थे और वाराणसी के आसपास के क्षेत्र में राज किया करते थे, तो ये वहीं से संबंधित हैं। जी ट्वेंटी देशों की पहली बैठक इकोनॉमिक वर्किंग ग्रुप की बैठक उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुई? तो ये लखनऊ में आयोजित की गई थी। अगला देखते हैं। प्रधानमंत्री मित्र योजना, वही जो टेक्सटाइल से संबंधित है, के तहत किन जिलों की सीमा पर 1000 एकड़ क्षेत्रफल में टेक्सटाइल पार्क की स्थापना की जाएगी? हरदोई और लखनऊ की सीमा पर। संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय द्वारा दिया गया निर्देश परिवर्तित किया जा सकता है। तो कौन इसको परिवर्तित कर सकता है अगर आप देखेंगे तो कोई इसको परिवर्तित उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 226 के तहत क्या होती है आपकी रिट्स वगैरह जारी करता है। 5 तरीके की रिट्स होती हैं, habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibition और कुओ वारंटो। अब हिंदी में देखिए परमादेश वगैरह बोलते हैं, मुझे एग्जैक्टली नाम हिंदी में याद नहीं है। तो 5 तरीके की रिट्स होती हैं। सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 के तहत जारी करता है और हाई कोर्ट 226 के तहत जारी करता है। देवबंद आंदोलन यूपी संयुक्त प्रांत में से किस वर्ष में प्रारंभ हुआ था? तो ये किस वर्ष का आंदोलन है आपका? 1866 का। कौन मुख्य इसके लीडर थे? मैंने बताया था आपको, कासिम नन्नोतवी और राशिद अहमद गंगोही। तो दो इंपॉर्टेंट लीडर हैं इसके, याद रखिएगा। अभी तक पूछा नहीं है इस तरीके का प्रश्न, लेकिन हो सकता है आपसे अगली बार लीडर पूछ ले।
नारी बंदी निकेतन स्थित है, तो ये कहां पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है। विंध्य क्षेत्र में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो कहां से मिले हमें? लेखैया से, ऑप्शन डी। अगला, 4 अप्रैल 2023 को काशी क्षेत्र के कुल कितने उत्पादों को भौगोलिक संकेतक या जीआई टैग मिला है? तो मैंने आपको बता दिया, चार उत्पादों को मिला है, चारों के नाम भी मेरे द्वारा आपको बता दिए गए हैं। बनारसी पान, बनारसी लंगड़ा आम, आदम चीनी चावल, रामनगरवा भांटा। उत्तर प्रदेश प्रौद्योगिक विकास निगम कहां पर स्थित है? मैंने अभी बताया आपको कहां पर है, कानपुर में स्थित है। देखिए कानपुर में मैंने जो आपको कृत्रिम निर्माण अंग निगम लिमिटेड बताया है वो भी आता रहता है, याद रखिएगा। और दलहन शोध संस्थान तो सब आप लोग जानते ही हैं। उत्तर प्रदेश में रेलवे कोच फैक्ट्री कहां पर स्थापित की गई है? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री रायबरेली में है। देखिए कोच फैक्ट्री अभी एक और चर्चा में है, एक जिला है तेलंगाना का संगारेड्डी, वहां पर आपका भारत की सबसे बड़ी प्राइवेट रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की गई है। ठीक है, मेधा रेल कोच फैक्ट्री याद रखिएगा, तेलंगाना के संगारेड्डी जिले में, तो इस इंपॉर्टेंट है। इंडिया की सबसे बड़ी प्राइवेट रेल कोच फैक्ट्री है, बाकी ये सब तो सरकारी है। प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र कहां पर है? तो ये वाराणसी में स्थित है। कल्प योजना संबंधित है, तो ये प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है। ये सब रिपीटेड पुराने प्रश्न है। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? यूरेनियम। उत्तर प्रदेश में कहां पर मिलता है? उत्तर प्रदेश में हमें ललितपुर में इसके अवशेष देखने के लिए मिलते हैं, या कुछ ट्रेसेस में हमें वहां पर ये मिलता है। आगे अगर देखें इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कोल कोयल अलीगढ़, महोत्सव नगर महोबा, महोदय श्री कन्नौज, जेजाक भुक्ति। देखिए ये आपका गलत है, जेजाक भुक्ति आपका कन्नौज नहीं बल्कि जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र था उसको जेजाक भुक्ति उस समय बोला जाता था। ठीक है, इमारती पत्थर का उपयोग होता है भवनों के निर्माण में, तो सबसे इंपॉर्टेंट देखिए आपका यही है, भवनों के निर्माण में इसका ज्यादा यूज किया जाता है। उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व किसको समर्पित है? तो ये ऋषि व्यास जी को समर्पित है। उत्तर प्रदेश की उत्तर से दक्षिण चौड़ाई है, मैंने आपको ऊपर ही बता दिया 240 किलोमीटर, पूर्व से पश्चिम कितनी है? 650 किलोमीटर। निम्न में कौन सा एक पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने में मदद नहीं करता? तो वनों को काटना। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अधिक है किससे? तो बांग्लादेश और पाकिस्तान से हमारी जनसंख्या अधिक है, इंडोनेशिया से ज्यादा नहीं है उत्तर प्रदेश की, तो ए और सी आपका इसमें सही आंसर होगा। उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? 9 है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल, तो प्रमुख खाद्यान्न उत्पादक है हम देश के, तो गेहूं, आलू, गन्ना, इन सभी में हमारी रैंक 1 है। संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वो कौन सा था? भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। देखिए पहले नाम इसका ये नहीं था, 1926 में इसको मॉरिस म्यूजिक इंस्टीट्यूट के नाम से स्थापित किया गया था या मॉरिस कॉलेज के नाम से। बाद में देखिए किस किसने इसको स्थापित किया था?
विष्णु नारायण भारत खंडे जी ने इसको स्थापित किया था। बाद में 1966 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको टेक ओवर किया और फिर उन्हीं के नाम पर भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय इसका नाम रखा गया। और डीम्ड यूनिवर्सिटी इसको कब बनाया गया? 2000 में इसको डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है और इसको माना जाता है उत्तर प्रदेश की पहली ये म्यूजिक यूनिवर्सिटी है। आगे चलते हैं, तो याद रखिएगा कभी आपसे पूछ ले पहले इसका क्या नाम था, मॉरिस इंस्टीट्यूट इसका पहले नाम था, 1926 में स्थापित किया गया था, 1966 में नाम इसका बदला गया है। आगे धूरिया लोक नृत्य है, तो ये बुंदेलखंड का एक डांस है और जो देखिए कुम्हार कम्युनिटी होती है, ठीक है, कुम्हारों के द्वारा ही ज्यादातर परफॉर्म किया जाता है, तो बुंदेलखंड का एक ये नृत्य है। इसके अलावा बुंदेलखंड के देखिए एक दो और नृत्य हैं, एक तो आपका आ, राई है, ठीक है, राई, पाई डंडा ये भी यहीं का है। इसके अलावा कार्तिक ये भी यहीं का है। तो इस तरीके के कुछ और डांस मैंने आपको बता दिए। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किन फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादक है? धान हटा दीजिए, गन्ना और आलू का उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा उत्पादक है, तो गन्ना एक और तीन, ऑप्शन डी जो है ये सही होगा। भारतीय कला भवन संग्रहालय कहां पर अवस्थित है? तो ये वाराणसी में अवस्थित है, ऑप्शन डी। उत्तर प्रदेश के भांवर क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो कंकड़ीली पथरीली मिट्टी यहां पर पाई जाती है। मृदा क्षरण को रोका जा सकता है किससे? तो वनारोपण से आप इसको रोक सकते हैं, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना कहां की जा रही है? तो ग्रेटर नोएडा में आपका नॉलेज पार्क की स्थापना की जा रही है। आगे, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरण है या बायोडिग्रेडेबल है, नेचुरल प्रोसेस के द्वारा खत्म किया जा सकता है? तो आपका रबड़। 6 अप्रैल 2023 को उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्यनाथ ने किस स्थान पर गीले कूड़े से बायो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बनाने वाले प्लांट का वर्चुअल उद्घाटन किया? तो गोरखपुर के पास आपका सुथनी में। आगे, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ कौन सा है? कौशाम्बी। मैंने कौन सा मठ बताया आपको? घोषित राम मठ यहाँ पर स्थित है, इसलिए याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार हैं? तो ललितपुर में। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अधिक है, किससे अधिक है? तो देखिए दूसरा वाला ऑप्शन हटा दीजिए, इंडोनेशिया से नहीं है, दो सब में है, केवल एक को छोड़ के डी, इसी यही वाला आपका सही। मुगल काल में जिस मदरसे से मुस्लिम न्याय शास्त्र की पढ़ाई की विशेषता हासिल की थी वो कौन सा था? तो लखनऊ का मदरसा। अगला, नवयुवकों द्वारा 18 वर्ष की आयु का पर मताधिकार का प्रयोग पहली बार कब किया गया था? पहले हमारे यहाँ जो आयु थी वो 21 वर्ष थी, फिर इकसठवें संविधान संशोधन से सन उन्नीस सौ नवासी में इसको घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। तो पहली बार चुनाव में जो उन्नीस सौ नवासी के चुनाव हुए थे उसमें आपका ये इस्तेमाल किया गया था। इकसठवां संविधान संशोधन याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे? तो कौन थे? मौलवी लियाकत अली जी। नाना साहब तात्या टोपे कानपुर में थे।
जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात कितना है? तो लिंगानुपात है हमारा 912। आगे, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? हथकरघा। देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री कहां पर स्थापित की गई है? इंटीग्रेटेड रेल कोच फैक्ट्री आपकी रायबरेली में। उत्तर रेल भारतीय रेलवे ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में गुरु कृपा यात्रा स्टार्ट किया? तो लखनऊ में। निन्यानवे में देखते हैं, उत्तर प्रदेश में सोना किस नदी क्षेत्र से प्राप्त होता है? तो सोना आपको कौन सी नदी में उत्तर प्रदेश में मिलेगा? तो ये मिलता है हमें शारदा और रामगंगा नदी से। अब देखते हैं, देखिए वही आ गया मठ वाला प्रश्न जो मैंने आपको बताया। तो सबसे सिंपल, कौशाम्बी में घोषित राम, कुशीनगर में रामाभर स्तूप, सारनाथ में मैंने बताया धमेक स्तूप और श्रावस्ती में सहेत महेत। तो ए का दूसरा, बी का तीसरा, ए का दूसरा, बी का तीसरा, सी का पहला, और ये आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। आगे चलते हैं। प्रतिशतता के आधार पर वायुमंडल में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है, ये यूपी स्पेशल का नहीं आ गया है, तो नाइट्रोजन पाई जाती है अठहत्तर प्रतिशत, उसके बाद ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश की पहली खेल नीति को कब मंजूरी प्रदान की है? तो 10 मार्च 2023 को। उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भाग का सर्वाधिक उच्च पहाड़ी क्षेत्र कौन सा है? तो आपका सोनाकर। अगला, ढोला लोकगीत लोकप्रिय है, तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक लोकगीत है, ठीक है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का। इसको देखिए पूरा रागिनी और ढोला इस नाम से ज्यादातर आपको मिलेगा हर जगह, ये रागिनी और ढोला दोनों पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए फेमस है। आगे, जल विहार मेला बुंदेलखंड, बटेश्वर का मेला पश्चिमी पश्चिमांचल, बलदेव का छठ मेला पूर्वांचल, शुक्रताल का मेला मुजफ्फरनगर। तो इसमें आपसे पूछा है कौन सा आपका सही मैचिंग इसमें नहीं है, तो इसमें देखिए जो ऑप्शन सी है बलदेव का छठ मेला, ये पूर्वांचल, ये आपका सही मैचिंग नहीं है। उत्तर प्रदेश, और हाँ बटेश्वर याद रखिएगा, बटेश्वर आपका आगरा के आसपास लगता है, बहुत ज्यादा फेमस मेला है ये। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार किसमें जनसंख्या सबसे कम है? आपकी महोबा में सबसे कम पॉपुलेशन है, सबसे ज्यादा मैं बता चुका हूं किसमें है, प्रयागराज में। निम्नलिखित में से किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो सबसे ज्यादा जो है चने का हमारे यहाँ एरिया है। भारतीय घास एवं चारा अनुसंधान संस्थान, तो India Council of Agriculture Research का इंस्टीट्यूट है, झांसी में यह स्थित है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर की तर्ज पर राज्य के कुल कितने जनपदों को शामिल करके एसजीआर यानी स्टेट कैपिटल रीजन, एससीआर होगा ये, ठीक है, एससीआर स्टेट कैपिटल रीजन बनाने का प्रस्ताव रखा गया है। तो कितने टोटल? सात जनपदों को मिलाकर।
ऑप्शन सी। कौन सा विश्व धरोहर स्थल नहीं है? तो देखिए अकबर का जो मकबरा है सिकंदरा में, वो आपका अभी तक विश्व धरोहर स्थल नहीं। 1605 में अकबर की मृत्यु हो जाती है। उत्तर प्रदेश में कोयला कहां पर मिलता है? तो सिंगरौली वाले क्षेत्र में। उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है, तो क्या नाम है? राजर्षि टंडन, पुरुषोत्तम राजर्षि टंडन विश्वविद्यालय, तो ये प्रयागराज में स्थित है। उत्तर प्रदेश में सिंगल विंडो क्लियरेंस विभाग के संबंध में निम्नलिखित पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। औद्योगिक सेवाएं, औद्योगिक स्वीकृति, औद्योगिक अनुमोदन, औद्योगिक ठोस प्रबंधन, देखिए ये इसमें शामिल नहीं है आपका, ऊपर वाले तीन इसमें शामिल है, एक दो और तीन आपका सही है। अगला, निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो सिंपल है ये तो उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस वर्ष राज्य आपदा प्रबंधन अधिनियम, तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 का आया था, उसी के तहत राज्यों में आपकी इसकी स्थापना की गई है, तो 2005 में। गीडा क्या है? GIDA, Gorakhpur industrial development authority. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसरण में विधिक सेवा प्राधिकरण यानी NALSA, national legal services authority की बात हो रही है उन्नीस सौ सत्तासी, इसको अधिनियमित किया गया है। तो अनुच्छेद उनतालीस का जो हमारे राज्य के नीति निर्देशक तत्व है वो ये कहते हैं right free legal aid to the poor, यानी गरीबों को मुफ्त विधिक सहायता प्रदान की जाएगी जो इसके तहत की जाती है। भारत पर्यटन के स्वर्ण त्रिभुज में क्या कौन कौन से शहर हैं? तो आपका आगरा, दिल्ली और जयपुर इसमें शामिल है। आगे, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? तो यह है आपकी गन्ना। जौनपुर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई है? मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में की गई है, क्योंकि इनके बचपन का नाम जौना खान था। और अगर बात करें और किसने की थी ये? फिरोज शाह तुगलक ने स्थापना की थी, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक के बचपन का नाम क्या था? जौना खान था। आगे चलते हैं। वर्ष 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले में दो दिवसीय बाजरा महोत्सव का आयोजन किया गया था? तो आगरा जिले में ये किया गया था। ठीक है, आगरा जिले में। आगरा में मैं आपको बता चुका हूँ बटेश्वर मेला लगता है, काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और हमने कौन सा गीत यहाँ पर देखा था? रागिनी और ढोला। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है आपका? प्रतापगढ़। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है आपका? झांसी में स्थित है। इसके अलावा सैयद सालार मेला पूछ लेता है कभी कभी, सैयद सालार मेला आपका बहराइच में लगता है, आगे आएगा भी, वो भी देख लेंगे। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? गंगा आपकी वाराणसी नदी के किनारे, लखनऊ गोमती के किनारे, गोमती नगर भी है लखनऊ में। कोसी गोरखपुर, ये आपका गलत है, गोरखपुर आपका राप्ती नदी के किनारे स्थित है। अयोध्या आपका सरयू नदी के किनारे। इसके अलावा देखिए एक और पूछ लेता है जौनपुर, तो याद रखिएगा जौनपुर, सुल्तानपुर और लखनऊ ये तीनों आपके गोमती नदी के किनारे स्थित हैं। ठीक है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है इसलिए बता दिए आपको, तीनों ही गोमती नदी के किनारे स्थित हैं।
आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहां पर अवस्थित है? तो ये आपका उर्दू भाषा के लिए डेवलपमेंट के लिए ये बनाया गया है, ये आपका लखनऊ में स्थित है। उर्दू को कब द्वितीय राजकीय भाषा का दर्जा उत्तर प्रदेश में दिया गया है? सन उन्नीस सौ नवासी में ये दिया गया है। और बरेली में देखिए मैं बता चुका हूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट संस्थान है भारतीय पशु विज्ञान अनुसंधान संस्थान, यानी Indian veterinary research institute Bareilly के इज्जत नगर में स्थित है, याद रखिएगा। बात करें बाराबंकी की तो इससे भी प्रश्न आ चुका है। बाराबंकी उत्तर प्रदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है, याद रखिएगा अफीम का। उत्तर प्रदेश की एकमात्र अफीम की फैक्ट्री गाजीपुर में स्थित है, यहां कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अफीम की फैक्ट्री गाजीपुर में है। अगर पूछे सबसे बड़ा उत्पादक कौन है, उत्पादक है आपका बाराबंकी, ठीक है। बाराबंकी में ही हाजी वारिस अली शाह की मजार पर कौन सा मेला लगता है? देवा शरीफ वाला मेला वहां पर लगता है, उसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट्स मैंने आपको बता दिए। रामपुर चर्चा में क्यों है? उत्तर पूरे मतलब इंडिया का पहला अमृत सरोवर आपका रामपुर में ही लॉन्च किया गया था, मुख्तार अब्बास नकवी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जाती है तो वो है चौदह वर्ष तक के बच्चों को। कोयला सोनभद्र जो सिंगरौली वाला क्षेत्र है, बलुआ पत्थर मिर्जापुर, सिलिका बालू इलाहाबाद ठीक है, यूरेनियम झांसी गलत है, मैंने बताया एकमात्र जो जिला है वो है ललितपुर, ऑप्शन डी आपका गलत है। संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान ये कहां पर अवस्थित है? तो ये लखनऊ में अवस्थित है। और संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय कहां पर अवस्थित है? तो ये बनारस में स्थित है, याद रखिएगा, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय। आगे, निम्नलिखित में से किस कारागार में पंडित रामप्रसाद बिस्मिल जी को फांसी दी गई थी? तो गोरखपुर की जेल में। उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान काउंसिल कहां पर है? ये शाहजहांपुर में है, याद रखिएगा। लेकिन अगर आपसे पूछे Indian Institute of Sugar Cane Research, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, वो आपका लखनऊ में स्थित है। और आलू अनुसंधान संस्थान कहां पर था आपका? मेरठ में था। और कानपुर में कौन सा फेमस है? दलहन शोध संस्थान। उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसकी स्थापना आपकी 1960 में की गई है, ऑप्शन बी। ताला उद्योग अलीगढ़ बिल्कुल ठीक, कालीन उद्योग भदोही ठीक है, चूड़ी उद्योग गलत है आपका, कहाँ का है? फिरोजाबाद। फिरोजाबाद को इसलिए सुहाग नगरी भी बोला जाता है। चिकन लखनऊ का बहुत फेमस है। लखनऊ में स्थापित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया था? तो एनजी रंगा जी को जनरल सेक्रेटरी चुना गया था। प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? तो नेचुरल प्रोसेस है आपका बारिश का, उसके द्वारा आपका सब कुछ सेटल हो जाता है। इसलिए बारिश के दौरान देखेंगे दिल्ली में भी प्रदूषण की समस्या कुछ कम हो जाती है। माफ कीजिए।
उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित 10 लाख जनसंख्या आकार के नगरों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो कौन-कौन आपका इसमें आएगा? तो प्रयागराज, मेरठ, आगरा और लखनऊ। तो B C A D, option D जो है ये सही हो जाएगा। ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किससे है? देखिए मैंने आपको बताया था गिरिजा देवी का संबंध है बनारस घराने से। जब मैंने आपको घराने पढ़ाए थे, तीन घराने बहुत इंपॉर्टेंट है कथक के, जयपुर घराना, बनारस घराना और लखनऊ घराना, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए गिरिजा देवी का नाम याद रखिएगा। इसके अलावा सितारा देवी जी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे, उत्तर प्रदेश की ऐतिहासिक, पुरातात्विक एवं कलात्मक निधि की देखरेख करने के लिए स्थापित संस्कृति विभाग के कार्यों में कौन सा कार्य सम्मिलित नहीं है? तो इसमें क्या इंक्लूड नहीं होता? तो देखिए उनकी बिक्री जो होती है उत्पादों की, ये इसके इसमें नहीं आता। निम्न में से कौन सा जनपद उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? तो यह है सहारनपुर। मैप में आपको दिखा देता हूं, यहाँ पर ऐसा समझ में नहीं आता, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यह है आपका सहारनपुर, ठीक है। इधर आ गया हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला यही है। बात करें पश्चिमी जिले की, तो पश्चिमी जिला है आपका शामली। अब मैं देख लिया तो एक बार फटाफट देख लेते हैं। और अगर बात करें, यह है आपका सबसे पूर्वी जिला बलिया, जहां से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत हुई थी। और यह है आपका सोनभद्र, जो कोयले के क्षेत्र के लिए, यहीं पर आपका मध्य प्रदेश का सिंगरौली पड़ता है, वहां से ये बॉर्डर करता है। तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, चार राज्यों से इसकी सीमा टच करती है, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है, नेपाल के साथ एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय देश है जिसके साथ हम सीमा साझा करते हैं। पांच किलोमीटर की सीमा हम नेपाल के साथ साझा करते हैं। उत्तर प्रदेश के सात जिले नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। तो टोटल ये सात जिले हैं जो इसके साथ सीमा साझा करते हैं। एक बार ऑप्शन में कुशीनगर दिया है, एक बार बस्ती दिया है, तो ये दो आंसर नहीं है। हर बार ये दो ही प्रश्न अभी तक इससे बने हैं। एक बार ऑप्शन में पूछ लिया था कौन सा सीमा साझा नहीं करता, तो कुशीनगर नहीं करता, बस्ती नहीं करता। अभी तक तो यही बने हैं, बाकी आगे देखते हैं किस तरीके का प्रश्न इससे बनेगा। तो याद रखिएगा सात जिले, पश्चिम से पूर्व की तरफ ऑर्डर याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा आई होप। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का कार्य करता है? तो लाइकेंस जो है ये बायो इंडिकेटर्स का कार्य करते हैं। शंघाई सहयोग संगठन के पर्यटन मंत्रियों की बैठक 2023 उत्तर प्रदेश के किस शहर में आयोजित की गई थी? तो ये वाराणसी में आयोजित की गई थी। आगे चलते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, मैंने काफी इसमें मेहनत की है, एक्स्ट्रा आपको फैक्ट्स बताने में मुझे भी काफी पढ़ना पड़ता है।
हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो भारत के ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। देखिए मांडी है, ये मांडा नहीं है। मांडा आपको ऊपर दिखेगा जम्मू कश्मीर में, ये मांडा नहीं है, मांडी है। उत्तर प्रदेश के किस वर्ल्ड सेंचुरी को केंद्र सरकार ने देश के तिरपनवें टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया है? तो रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यमुना एक्सप्रेस वे है कहां तक से कहां तक? तो ग्रेटर नोएडा से आगरा तक, एक सौ पैंसठ किलोमीटर के आसपास लंबा है ये। आगे, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए तथा जनसंख्या के आधार पर उन्हें अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, सबसे ज्यादा को पहले, सबसे कम को उसके नीचे। तो गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर और आगरा, एक दो चार तीन। तो ऑप्शन ए जो है ये इसमें आपका सही होगा। आगे, प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो गोरखपुर में। सबसे कम कहां पर? मथुरा में। निम्न वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरण संकट उत्पन्न करता है? यूकेलिप्टस पर्यावरण का आतंकवादी इसको कहा जाता है। कहाँ की नेटिव स्पेसीज है ये? ये आपकी ऑस्ट्रेलिया की स्थानीय प्रजाति है। भारत के निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापित किया गया था? तो कतरनिया घाट। उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है किसका? आपका गेहूं का, गन्ने का और आलू का, ऑप्शन ए। अगला, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? आपका प्रतापगढ़। अगला देखते हैं, दशावतार मंदिर आपका झांसी में स्थित है। इसके अलावा सोमनाथ का मंदिर आपका देवरिया में है। श्रृंगी ऋषि का मंदिर आपका फर्रुखाबाद में है और वराह भगवान का मंदिर एटा में स्थित है। इसको मिला लेंगे तो क्या होगा हमारा ऑप्शन पहले का चौथा ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही होगा। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये लखनऊ में स्थित है। नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन के अनुसार डिजिटल लेन देन में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो उत्तर प्रदेश इसमें रैंक वन पर है। उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? तो हीरे के लिए आपका बांदा फेमस है। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो हापुड़ सबसे छोटा है। सबसे बड़ा कौन सा है? लखीमपुर खीरी। उत्तर प्रदेश दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 24 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि 24 जनवरी 1950 को यूनाइटेड प्रोविंस या संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश का नाम बदल, सॉरी यूनाइटेड प्रोविंस या संयुक्त प्रांत से इसका नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया था 24 जनवरी 1950 को। उत्तर प्रदेश में विश्व भारती पुरस्कार प्रदान किया जाता है किसके द्वारा? तो संस्कृत संस्थान के द्वारा यह प्रदान किया जाता है। ग्राम पंचायत का सामान्य कार्यकाल क्या है? तो इसका पांच वर्ष होता है। उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु का सामान्य प्रारंभ होता है तो जून में आपको पता है सबसे पहले केरल के तट पर आता है, उसके बाद जून के चतुर्थ सप्ताह तक आते आते उत्तर प्रदेश में मानसून का ऑनसेट हो जाता है। आगे, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? तो स्थापना की थी मदन मोहन मालवीय जी ने। लॉर्ड हार्डिंग उस समय भारत के वायसराय हुआ करते थे, उनके द्वारा इसकी स्थापना या शिलान्यास इसका उनके द्वारा की, किया गया है। उत्तर प्रदेश में किस जिले से ग्रेफाइट के प्रमाण मिले हैं? तो कहाँ से मिलते हैं हमें ग्रेफाइट के प्रमाण? ये मिले हैं हमीरपुर से। ठीक है, अगला देखते हैं। डोलोमाइट के भंडार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए गए हैं? तो कहाँ पर पाए गए हैं? देखिए वैसे तो पूरा ये सोनभद्र मिर्जापुर वाले एरिया में मिलता है, लेकिन इसमें आंसर इसका रामपुर है। अब देखिए उस दिन एक सर का कमेंट मेरे पास आया था कि ये उधर सोनभद्र में भी कोई रामपुर है, वहां की बात ये कर रहे हैं। अब आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि क्या ये सही है, क्योंकि देखिए मेरे पास जो विकास सारस्वत सर की बुक है टाटा मैग्रॉ हिल वाली, उत्तर प्रदेश स्पेशल पीसीएस वाली, उसमें तो देखिए लिखा है कि सोनभद्र, बांदा और मिर्जापुर में हमें डोलोमाइट मिलता है, और कजरहाट रीजन, जो कजाराहाट रीजन है सोनभद्र का, वो सबसे ज़्यादा इसके लिए फेमस है और वहाँ पर हाई ग्रेड का डोलोमाइट मिलता है। ठीक है, तो इसमें आप बता दीजिए रामपुर, मुझे तो सोनभद्र, मिर्जापुर और बांदा लग रहा है। अब अगर उधर उस तरफ कोई रामपुर जगह हो तो आप बता दीजिएगा कमेंट करके। फिलहाल मुझे लगता है यहाँ पर सोनभद्र, मिर्जापुर या बांदा में से कोई एक जगह आनी चाहिए। आगे चलते हैं। वर्ष 2023 में कौन सा जिला उत्तर प्रदेश की जीडीपी में शीर्ष योगदान करने वाला रहा है? तो आपका सबको पता है जो वेस्टर्न यूपी है बहुत डेवलप है और वहां पर सर्विस सेक्टर भी आपका नोएडा वाला जो क्षेत्र है वो उसमें बहुत ज्यादा आप काम कर रहा है, तो गौतम बुद्ध नगर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ पर है? तो गाजीपुर में यह स्थित है। लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियानवे से सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक बंगाल के गवर्नर रहे थे और इनके टाइम में ही आपका परमानेंट सेटलमेंट या स्थायी बंदोबस्त आया था सत्रह सौ तिरानवे में, जो कि पहला जमींदारी कानून भारत में माना जाता है अंग्रेजी शासन के बाद। उसके बाद आपका रैयतवाड़ी, महालवाड़ी सेटलमेंट आते हैं बाद में, सबसे पहले परमानेंट या स्थायी बंदोबस्त ही आता है। तो और उसके बाद इन्होंने कानूनों का भी काफी ज्यादा अच्छे से संकलन किया था, जिसको कॉर्नवालिस कोड बोला जाता है। तो सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे आगे। और हाँ, तृतीय जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बयानवे तक, वो भी इन्हीं के टाइम में हुआ था। आगे, उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन बढ़ाने में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावी है? तो उन्नत किस्म के बीजों का बढ़ता प्रयोग, इसने काफी ज्यादा कृषि उत्पादन को उत्तर प्रदेश में बढ़ाया है। अगला, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में छह आपके टोटल सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं। मैंने पूरा आपको वैसे पहले बता दिए थे, लेकिन मैं फिर से बता देता हूं क्या क्या नाम है। सबसे पुराना आपका केंद्रीय विश्वविद्यालय आईआईटी बीएचयू है। वैसे सबसे पुराना यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश में बनारस हिंदू इलाहाबाद विश्वविद्यालय है जो अठारह सौ सत्तासी का है, लेकिन इसको जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाया गया है वो 2005 में बनाया गया है। तो बता देता हूं, सबसे पहले बीएचयू, फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी और इसके बाद राजीव गांधी विमानन विश्वविद्यालय। तो टोटल ये छह आपके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं यूपी में।
Narendra Modi the man the times पुस्तक लिखी गई है नीलांजन मुखोपाध्याय के द्वारा। सोनभद्र में निम्न धातुओं में से कौन सी पाई जाती हैं? तो देखिए यूरेनियम तो मिलेगा नहीं, यूरेनियम आपको केवल ललितपुर में मिलता है, तो पहला ऑप्शन हटा दीजिए, एक ही बचता है दो तीन चार। देखिए मैंने कहा था डोलोमाइट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो वहां पर रामपुर मुझे लगता है, अब आप बता दीजिएगा कमेंट कर कर, उसको क्लेरिफाई फिर कर लेंगे। उत्तर प्रदेश लोकायुक्त एवं उप लोकायुक्त अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये सन उन्नीस सौ पिछहत्तर में पारित किया गया था। कितना लोकायुक्त का कार्यकाल उत्तर प्रदेश में होता है? तो यहाँ पर कार्यकाल आठ वर्ष का होता है। सबसे पहले कौन थे? विशंबर दयाल जी, और वर्तमान में कौन है? न्यायमूर्ति संजय मिश्र जी। तो उन्नीस सौ पिछहत्तर। Ambedkar institute of technology for handicapped मैंने आपसे पूछा था, देखिए कानपुर में मैंने जब आपको इंस्टीट्यूट बताए थे मैंने आपको वहां पर ये बताया था। उत्तर प्रदेश में कुल कितने प्राचीन स्थल को संरक्षित स्थल घोषित किया गया है? तो कितने स्थलों को घोषित किया गया है? टोटल उन्नीस स्थलों को घोषित किया गया है। हिंडाल्को स्थित है कहां पर? तो हिंडाल्को आपका रेणुकूट में स्थित है। उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। जहां विधान परिषद इस समय नहीं है, तो कहां पर विधान परिषद इसमें से नहीं है? तो आपका राजस्थान में विधान परिषद नहीं है, उत्तर प्रदेश में है। कौन से अनुच्छेद के तहत इसकी स्थापना की जाती है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत लेजिस्लेटिव काउंसिल या विधान परिषद की स्थापना किसी राज्य में की जा सकती है। संबंधित राज्य की विधानसभा जब इस पर कोई कानून पारित करती है उसके लिए इसके लिए रिजोल्यूशन वगैरह लाया जाता है। जन जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये आपका यहाँ पर गाजियाबाद आपका सही उत्तर है। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्य कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? तो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र। अगला, कछुआ वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो ये बनारस में स्थित है, वाराणसी में। ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। देश में वन संबंधी शिक्षा कब से प्रारंभ हुई है? तो सन अठारह सौ अठहत्तर से यहाँ पर यह प्रारंभ हुई है। कत्था की प्राप्ति किस वृक्ष से होती है? तो खैर के वृक्ष से कत्था प्राप्त होता है। निम्नलिखित में कौन बनारस घराने से संबंधित नहीं है? तो कौन नहीं है जो संबंधित है, माफ कीजिएगा। तो इसमें देखिए मोतीबाई है, रसूलन बाई और सिद्धेश्वरी देवी। बेगम अख्तर नहीं है, तो दो तीन और चार आपका इसमें सही उत्तर होगा। इसमें से कौन सुमेलित नहीं है? आल्हा महोबा ठीक है, रसिया बरसाना, बिरहा कन्नौज। देखिए बिरहा आपका पूर्वांचल में होता है, कन्नौज में ये नहीं होता, तो डी आपका यहाँ पर गलत मैच है। आगे, महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है कुशीनगर में। श्रावस्ती भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछे भगवान बुद्ध ने अपने जीवन काल में सबसे ज्यादा उपदेश कहां पर दिए हैं? श्रावस्ती में दिए हैं। कौन से महाजनपद की राजधानी था? कौशल महाजनपद की राजधानी था। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो हुसैन शाह था। स्थापना किसने की थी? तेरह सौ चौरानवे में मलिक सरवार ने।
जौनपुर को क्या कहा जाता है? शिराज ए हिंद या पूर्व का शिराज इसको बोला जाता है। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी स्थापना की थी। शर्की राजवंश यहाँ का सबसे इंपॉर्टेंट राजवंश है। तीन मस्जिदें उन्होंने बनवाई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लाल दरवाजा मस्जिद, अटाला मस्जिद और झांझरी मस्जिद। कौन सी नदी के किनारे है? मैंने बता दिया था आपको, गोमती नदी के किनारे स्थित है। जौनपुर, सुल्तानपुर और लखनऊ तीनों गोमती नदी के किनारे हैं। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो इसमें से खरीफ फसल कौन सी नहीं है? देखिए खरीफ की फसलें कौन सी होती हैं? जो आपकी जब शुरुआत होती है सर्दी की तब बोई जाती है, उसके अलावा जब धीरे धीरे गर्मी आने लगती है उस समय इनको काट लिया जाता है। गेहूं सबसे, माफ कीजिए मैंने थोड़ा उल्टा बोल दिया, खरीफ की फसल में आपका आता है चावल। खरीफ की फसलें कौन सी होती हैं? जो आपकी गर्मियों की शुरुआत में बोई जाती है, क्योंकि इनको पानी की बहुत आवश्यकता होती है, वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आपका खरीफ की फसल में है चावल। ठीक है, चावल में आपको पता है पानी ग्रोथ के समय में बहुत चाहिए होता है, इसीलिए इनको ऑनसेट ऑफ समर्स, यानी जब मानसून आपका आ रहा होता है धीरे धीरे, उससे थोड़ा पहले बोया जाता है ताकि ग्रोथ के टाइम पे इनको इनफ रूप से पानी मिल पाए, क्योंकि हमारे यहाँ मानसून पर आधारित कृषि बहुत ज्यादा होती है। तो इसमें सरसों जो है आपका खरीफ की फसल नहीं है। बात करें, मैंने आपको बताया सबसे इंपॉर्टेंट खरीफ की फसल कौन सी है? चावल। शुरू में गलती जो हुई एक्सप्लेनेशन के लिए माफी चाहूंगा। मूंगफली निम्नलिखित में से कहाँ की प्रमुख फसल है? तो मूंगफली आपकी खाना की बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है। प्रयागराज स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किसके नाम पर किया गया है? तो चंद्रशेखर आजाद जी के नाम पर। यहीं पर उनको उनकी मतलब डेथ हो गई थी। अच्छे आचरण के बंदियों को निरुद्ध किए जाने के लिए किस वर्ष केंद्रीय कारागार लखनऊ को आदर्श कारागार के रूप में स्थापित किया गया था? तो कौन से साल? उन्नीस सौ उनचास में। देखते हैं, देखिए प्रयागराज तो आपका सिलिका बालू के लिए बहुत फेमस है, ललितपुर में आपका तांबा और सोनभद्र में चूना पत्थर। तो इसको मिलाएंगे तो पहले का ऑप्शन सी आपका सही आएगा। गुरु गोविंद स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में कहां पर की गई है? लखनऊ में। कर्मा एक लोक नृत्य है कहाँ का? तो कलमा आपका सोनभद्र का लोक नृत्य है। मिर्जापुर प्रसिद्ध है किसके लिए? तो मिर्जापुर आपका चरकुला तो आपका ब्रज रीजन में होता है, तो यहाँ पर कजरी आपका सही उत्तर होगा। कजरी और आपका मौसमी गीत है, ये मौसम के समय में गाया जाता है। प्रदेश सरकार ने अगले पांच वर्षों में वृक्षारोपण में कितने प्रतिशत वृद्धि का लक्ष्य रखा है? तो इन्होंने छह प्रतिशत वृद्धि का लक्ष्य रखा है। निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है, तो उत्तर से दक्षिण में आपके सही अनुक्रम क्या है? सिद्धार्थनगर सबसे पहले आएगा, फिर संत कबीर नगर, फिर अंबेडकर नगर और संत रविदास नगर। अगला, बुक्सा जनजाति उत्तर प्रदेश में कहाँ मिलेगी? तो देखिए आगरा और बिजनौर जनपद में ये देखने के लिए मिलती है, यहाँ पर बिजनौर आपका सही होगा।
भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समा-, समाप्ति की व्यवस्था की गई है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की संपूर्ण संख्या कितनी है? टोटल इस समय सौ आपकी संख्या है। अस्सी प्लस बीस का वेटेज है, अस्सी आपके इलेक्टेड हैं, बीस आपके नॉमिनेट किए जाते हैं। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की टोटल लंबाई कितनी है? तो आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की टोटल लंबाई तीन सौ दो दशमलव दो दो किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ कारखाना कहाँ पर है? तो ये मोदी नगर में स्थित है। ये गाजियाबाद से जब आप मेरठ जाएंगे उस रूट पर पड़ता है। उत्तर प्रदेश में विशिष्ट आर्थिक जोन स्थापित किए जा रहे हैं, तो कहाँ कहाँ पर ये स्थापित किए जा रहे हैं? तो मुरादाबाद, कानपुर, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में। ऑप्शन डी। करनाल बंट एक बीमारी है किसकी? तो ये आपकी गेहूं की एक बीमारी है। हाल ही में उत्तर प्रदेश का पहला खेल विश्वविद्यालय किस शहर में स्थापित हुआ है? तो मेरठ में स्थापित हुआ है, मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में consortium of international agriculture research centre स्थापित किया गया है? तो ये गोरखपुर यूनिवर्सिटी में एस्टेब्लिश किया गया है। आगे, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क अवस्थित है, तो प्रथम बायोटेक पार्क लखनऊ में स्थित है। अगला, निम्नलिखित में उत्तर प्रदेश के व्यापार क्षेत्रों में किसका राजस्व संग्रह में आपका उच्चतम स्थान है? तो गाजियाबाद आपका पता है, वेस्टर्न यूपी इंडस्ट्रियलाइज्ड है पूरा, तो वहां पर ही सबसे ज्यादा रेवेन्यू कलेक्शन आपका होता है। ऑप्शन सी। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत, वही आपका रिपीटेड प्रश्न है, एक सौ उनहत्तर इसका आंसर है, विधान परिषद वाला। स्मारक चौरासी गुंबद उत्तर प्रदेश के कहां पर पाया जाता है? तो ये कालपी में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश के किस शहर ने यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की है? तो किसने की है? वाराणसी ने। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री थी और भारत की भी किसी भी राज्य की प्रथम मुख्यमंत्री रही हैं? सुचेता कृपलानी जी। पपीते में पीले रंग का क्या कारण है? कैरिका जैंथिन। ये बहुत आता है प्रश्न, देखिए इंपॉर्टेंट, यहाँ पर डाल दिया, वैसे यहाँ का प्रश्न है नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? तो इसमें आम यहाँ पर सबसे अच्छा ऑप्शन है। निम्नलिखित में किसके लिए उद्यमी हेल्पलाइन स्थापित की गई है? तो ये एमएसएमई के लिए स्थापित की गई है, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रमों के लिए। निम्नलिखित में से किसने वर्चुअल क्लस्टर्स वेब पोर्टल शुभारंभ किया है? तो एमएसएमई मिनिस्ट्री ने ही ये लॉन्च किया है। अगला बानवे, व्यापार सुविधा केंद्र एवं क्राफ्ट्स म्यूजियम की स्थापना उत्तर प्रदेश में कहां पर की गई है? वाराणसी में की गई है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला, तो ये आपका लखीमपुर है। सबसे कम कौन सा है? हापुड़। बेती ताल पक्षी अभ्यारण्य कहां पर अवस्थित है? तो ये आपका प्रतापगढ़ में स्थित है। प्रतापगढ़ किसके लिए फेमस है? आंवला के सबसे ज्यादा उत्पादन के लिए। देवा शरीफ आपका बाराबंकी ठीक है, आल्हा महोबा ठीक है, कजरी मिर्जापुर ठीक है, कर्मा और शीला देखिए यहाँ पर नहीं है, सोनभद्र और मिर्जापुर के एरिया में किया जाता है, मथुरा में गलत है। हरिदास जयंती प्रतिवर्ष मनाई जाती है कहाँ पर? तो ये वृंदावन में मनाई जाती है।
अब देखते हैं, कलिंजर मेला बांदा में, नौचंदी मेला मेरठ में, तो बी का दूसरा, सी का तीसरा, दूसरा तीसरा। सैरो मेला ये आपका एटा में मनाया जाता है, तो सोरो मेला और कैलाश मेला आगरा में, तो एक दो तीन चार ही आपका सही होगा। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में टोटल छह आपकी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं। आगे बॉक्साइट अयस्क है, तो बॉक्साइट आपका एल्यूमिनियम का अयस्क है। ऑस्ट्रेलिया इसके उत्पादन में नंबर वन पर है। कांसा मिश्र धातु है तांबे और किसकी? तो कांसा आपका बोलते हैं ब्रॉन्ज को, ब्रॉन्ज आपका कॉपर और टिन की अलॉय है या मिश्र धातु है। अगर कॉपर और जिंक की बात करें तो वह है ब्रास या पीतल। आगे चलते हैं, चरकुला प्रमुख नृत्य है, तो चरकुला आपका, इसको घड़ा डांस भी बोलते हैं, पॉट डांस, ये ब्रजभूमि का एक डांस है। सैयद सालार मेला आयोजित होता है, ये आपका बहराइच में। उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को, जो हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी है, उसकी स्थिति का मुख्य कारण क्या है? शक्ति स्रोत से इसकी निकटता। सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है, मैंने आपको मैप में दिखा दिया, चार राज्यों की सीमाएं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, चार राज्यों की सीमाएं। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन कौन से हैं? अगर प्रमुख खनिज की बात करें तो लाइमस्टोन और डोलोमाइट यहाँ के प्रमुख खनिज हैं, ऑप्शन बी। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय अवस्थित है कहाँ पर? मेरठ में। देखिए मैं आपको नाम बता देता हूँ, छह जो यूनिवर्सिटी हैं, हो सकता है आपसे कृषि विश्वविद्यालय मैचिंग में पूछ ले कि कौन सा कहाँ पर है, मैं नाम बता देता हूँ, उससे आपका रिवीजन भी अच्छा हो जाएगा। तो सबसे पहला तो आपका सबसे पुराना जो है उत्तर प्रदेश का, ये भी पूछ सकता है, तो वो है चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई है, कानपुर में है। फिर आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय अयोध्या, इसके अगले साल ये बना था उन्नीस सौ छिहत्तर में। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ में, बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बांदा में, सैम हिग्गिनबॉटम कृषि विश्वविद्यालय जो कि डीम्ड यूनिवर्सिटी है, ये आपके प्रयागराज में, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय और उत, आ, ये आपका उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद अगर आपसे पूछे कि ये कहाँ पर स्थित है तो ये आपका ये आपका लखनऊ में स्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई। तो ये आपके कृषि से संबंधित सारे फैक्ट्स हो गए। छह यूनिवर्सिटीज इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आपसे अलग अलग कर कर पूछ ले। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्यकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? तो ये रिपीट हो रहा है, बुंदेलखंड, ये इंपॉर्टेंट है। सैयद सालार मेला आपका बहराइच में, शाकुंभरी देवी मेला, यहाँ पर शाकुंभरी शाकुंभरी देवी के नाम से पेपर मिल भी है सहारनपुर में, आ, कैलाश मेला आपका आगरा में और गोविंद साहब मेला आजमगढ़ में। तो मिला लीजिए इसको, आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा।
उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? तो आपका नवाबगंज पक्षी विहार यहाँ का सबसे पुराना है, उन्नीस सौ चौरासी की में इसकी स्थापना की गई है। निम्न जिलों में क्षेत्रफल में सबसे छोटा कौन सा है? तो यहाँ पर वाराणसी इस, इस ऑप्शन में सबसे छोटा है जिसका एरिया। उन्नीस सौ तीन में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल कहां पर स्थापित की गई? प्रतापपुर में, याद रखिएगा, प्रतापगढ़ मत लगा दीजिएगा, प्रतापपुर। उत्तर प्रदेश में नकारात्मक औद्योगिक विकास दर कब रही है? तो आपकी चौथी योजना में ये रही है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में फरमान मियां को भारत गौरव सम्मान दिया गया? तो फरमान मियां कहाँ के हैं आपके? ये प्रयागराज के। भारत के किस राज्य में विधान परिषद सृजन अथवा समाप्ति की जा सकती है? राज्य विधानसभा के तत्संबंधी संबंधी संकल्प को पारित करने पर संसद के द्वारा। मैंने आपसे कहा था रिजोल्यूशन पास इसके लिए करना पड़ता है, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में इसकी बात की गई है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनजातीय जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? तो आपका सोनभद्र है। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया कहां पर? सरधना में। महोदया या नगर महोदय श्री भी बोलते हैं, किसका पुराना नाम है? कन्नौज का। किसकी राजधानी था? हर्षवर्धन की राजधानी था। खजुराहो बहुत इंपॉर्टेंट है। खजुराहो के मंदिर किसने बनवाए हैं? चंदेल वंश के शासकों ने बनवाए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा मंदिर है? कंडरिया महादेव है, लक्ष्मण टेम्पल है, ये दो काफी इंपॉर्टेंट है। कबीर पंथियों का पवित्र स्थल मगहर ठीक है। भगवान बुद्ध का निर्माण स्थल कुशीनगर ठीक है। हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला देवा शरीफ ठीक है। अट्ठासी हजार ऋषियों की तपस्थली ये आपका नैमिषारण्य है, संकीसा नहीं, नैमिषारण्य सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में है। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र N C O F national centre for organic farming, ये गाजियाबाद में स्थित है। जब आप जाएंगे अगर दिल्ली वगैरह तो रास्ते में ही बिल्कुल दिखता है राइट हैंड पर, ग्री थोड़ा स्काई स्किन कलर की इसकी बिल्डिंग है, काफी बढ़िया बना हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए परिषदीय विद्यालयों में कितने हजार स्मार्ट क्लासरूम बनाने का निर्णय लिया है? तो बाईस हजार स्मार्ट क्लासरूम। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस जिले को अंतरराष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती? भारत के उत्तर प्रदेश के राज, उत्तर प्रदेश राज्य की एकमात्र अंतरराष्ट्रीय सीमा किस देश से लगती है? नेपाल से लगती है। पांच सौ उन्यासी किलोमीटर की सीमा हमारी नेपाल से है। टोटल सात जिले स्पर्श करते हैं, मैंने आपको नाम बता दिया था। बस्ती, एक बार क्वेश्चन बस्ती के में आया है, एक बार कुशीनगर के नाम से आया है, तो इन दोनों से नहीं लगती, बाकी सबसे लगती है। सात जिले में आपको बता चुका था पूरे। I I R F, sorry I I नहीं होगा, ये एन आई होगा। एन I R F द्वारा जारी रैंकिंग दो हज़ार तेईस में उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को देश में दूसरा स्थान दिया गया है? तो अलीगढ़ मुस्लिम, सॉरी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को, बी एच यू को सेकंड रैंक पूरे उत्तर।
प्रदेश से मिली है किसको? बीएचयू को इंडिया में। इसके अलावा देखिए एक चीज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट और मैं यहाँ पर आपको बता दूं, जो एनआईआरएफ है ये राष्ट्रीय स्तर पर आती है। भारत का पहला ऐसा राज्य कौन है जिसने एनआईआरएफ के आधार पर ही राज्य के जो उसके इंस्टीट्यूशन है उसकी रैंकिंग को जारी करने की बात की है? तो केरल ने स्टेट आईआरएफ यानी स्टेट इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क जारी करने की बात की है। तो ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा वो। तो सबसे साक्षर राज्य है, उसके पास इस तरीके की चीजें करने का मोटिव भी है। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है कहाँ पर? आगरा में। तो देखिए मुगल जो साम्राज्य था उसके एक राजा थे अकबर, उनकी ये पॉलिसी थी सुलह एक कुल, पीस फॉर ऑल इसको बोला जाता है इंग्लिश में, यानी सभी के लिए शांति। और उनकी राजधानी आपको पता है आगरा थी उस समय, तो आगरा में ही मनाया जाता है। इस नगर को भारत का शिराज कहा जाता है। शिराज हिंद मैंने आपको बता दिया, जौनपुर। उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का मुख्य केंद्र क्या है? तो बरेली इसका मुख्य केंद्र है। देखिए सहारनपुर में भी थोड़ा बहुत काम इसका होता है, लेकिन ये मुख्य केंद्र आपसे पूछा है तो बरेली ऑप्शन में है, बरेली सबसे अच्छा आंसर है। सारनाथ स्थित है कहां पर? उत्तर प्रदेश में। भगवान बुद्ध ने अपना ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश यहीं दिया है। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन जी। निम्नलिखित में से किसके उत्पाद का केंद्र मेरठ है? खेल के सामान का। रबड़ उत्पाद का देखिए बरेली में थोड़ा सा काम होता है, सबसे इंपॉर्टेंट केंद्र है मोदी नगर। उत्तर प्रदेश में चमड़ा उद्योग के प्रमुख केंद्र कौन से हैं? दो सबसे इंपॉर्टेंट है, आगरा और कानपुर। भारत के कुल क्षेत्र का कितने प्रतिशत उत्तर प्रदेश का है? तो कितना है? सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत। अगला, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है? तो ये लखीमपुर खीरी में स्थित है। प्रदेश के क्षेत्र, उत्तर प्रदेश क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र कहां पर है? तो ये आपका प्रयागराज में स्थित है। तिरानवेवां, निम्नलिखित स्थानों में से कहां शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है? सहारनपुर में। निम्नलिखित शास्त्रीय नृत्य प्रारूपों में से उत्तर प्रदेश से कौन सा संबंधित है? उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है कथक। उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है? तो यह है बीएचयू। सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी की बात करें तो वो है इलाहाबाद, अठारह सौ सत्तासी में बनी है। बीएचयू 1916 का है, लेकिन पूछ रहा है आपसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी, तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है वो 2005 में बनी है, तो सही आंसर होगा बीएचयू। निम्नलिखित में कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता? तो अभ्रक या नहीं मिलता। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? तो सितार, ओ सॉरी माफ कीजिए, वीणा। वीणा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। आगे ऑप्शन सी। निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? कर्मा और शीला देखिए हमने बात करी थी, महोबा से संबंधित नहीं है। महोबा का आल्हा उदल की कथा से आल्हा वहां पर काफी होता है। कर्मा ये सोनभद्र मिर्जापुर वाले क्षेत्र में होता है, तो पहला ही आपका इसमें सुमेलित नहीं है।
आगे, निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? तो कौन नहीं है? जो किशुन महाराज जी हैं, ये आपके कथक कलाकार नहीं हैं। हाल ही में किस जिले की मुस्कान गुप्ता ने मिस उत्तर प्रदेश 2023 का खिताब जीता है? तो लखनऊ जिले की है, इन्होंने खिताब जीता है। तो यही देखिए हमारे 300 प्रश्न थे पूरी किताब के जो हमने इस वीडियो में डिस्कस किए। वीडियो पसंद आया हो तो काफ़ी टाइम मेरा इसमें गया है, मेहनत भी लगी है, तो अगर आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। कल मैं सोच रहा हूँ जो यूथ कंपटीशन टाइम्स वाले हमने प्रैक्टिस सेट किए थे उसका भी इसी तरीके से कंप्यूटर और यूपी स्पेशल का मास्टर वीडियो बना देते हैं, तो आपकी एग्जाम से पहले काफ़ी अच्छा वो हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। एक दो जगह मुझसे जो गलतियां हो गई उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, मैंने करेक्ट करने की कोशिश की है। अगर इसके अलावा भी कोई गलती हुई हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसको हम करेक्ट कर लेंगे। ठीक है, मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द वेरी बेस्ट, अपनी पढ़ाई करते रहिए।